क्या आप नादिया में रहते हैं? और क्या आप अपना नाम बदलना चाहते हैं? अगर हाँ, तो आपका Your Doorstep चैनल में स्वागत है. इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप नादिया में नाम कैसे बदलें. इसलिए पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए. नादिया में नाम चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपना गजट बनवाना होगा. गजट बनवाने के लिए आपको इन दो दस्तावेजों को बनवाना होगा. पहला एफिडेविट बनवाना, एफिडेविट बनवाने के लिए आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा और उनको नाम बदलने की सारी जानकारी देनी होगी. दूसरा, समाचार पत्र में प्रकाशन भेजना, समाचार पत्र में प्रकाशन भेजने के लिए आपको अपने लोकल और अंग्रेजी दोनों भाशा के समाचार पत्र में नाम बदलने की पूरी जानकारी लिख कर प्रकाशन भेज देना है फिर इन्ही दोनों दस्तावेजों को गजट ऑन्फिस जो दिल्ली में स्थित है वहां ले जाकर जमा कर गजट के लिए अपलाई कर देना है जब आप ऐसा कर लेंगे उसके 30 से 40 दिन के अंदर आपका गजट गवर्नमेंट की वेब साइट पर अपडेट कर दिया जाएगा जहां से आप अपना गजट डाउनलोड कर सकते हैं फिर आपको अपना गजट और जिस डॉक्यूमेंट में नाम बदलना है वो डॉक्यूमेंट लेना है और उस डॉक्यूमेंट की आउन्फिस में जाकर नाम चेंज करवा लेना है जैसे अगर आपको अपने आधार कार्ड में नाम बदलना है तो आपको अपना पुराना आधार कार्ड और गजट लेना है और आधार कार्ड ओन्फिस में जाकर नाम चेंज करवा लेना है पैन कार्ड में नाम बदलने के लिए आपको अपना पुराना पैन कार्ड साथ में गजट लेना है और पैन कार्ड ओन्फिस में जाकर नाम चेंज करवा लेना है पासपोर्ट में नाम चेंज करने के लिए आपको अपना पुराना पासपोर्ट और गजट लेना है और पासपोर्ट corona, अफिस में जाकर नाम चेंज करवा लेना है इसी तरह से आप अपने किसी भी डॉक्युमेंट में नाम बदल सकते हैं हमें उम्मीद है कि इस विडियो में बताई गई जानकारी आपको समझ में आ गई होगी लेकिन अब भी अगर आपको कोई दिक्कत वाली बात लग रही है तो आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है आपका नाम बदलवाने में हम आपकी help करेंगे जिसके लिए आप इस नंबर पर काल करके हमारी टीम से बात कर सकते हैं हमारी टीम आपको पूरी जानकारी देगी Thank you so much